नमश्वार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोसों अपने पाउपड को लाड़ी क्यों मार रहे हो हमेशा मुके को क्यों छोड़ रहे हो जबकी आप यह बात जानते हैं कि दुख और शुक जिवनकाल की दो भाई हैं जो के व्यक्ति की जुनकाल में लगातार चलते रहते हैं जब गरों की सुब इत्ति होती है तब हमें अच्छे परिणाम देखने को बिलते हैं और जब गरों में असुब पत्ति का निर्मान होता है तब हमें शमल का रहने की अवश्यक्ता होती है पर दोसों आप इन शबी बातों से क्यों परिचित रह जाते हैं ज जिए दोस्तों इसलिए दोस्तों आज की वीडियो को बिल्कुल ही मिशना करें और सुरूश लेकर अंत तक बिल्कुल ही ध्याश दिखिएगा क्यों आप शुबी को पता दी कि अब आपको हम जिवन के एक जिए बहुती मैकपुन पल से अवगत कराने वाले ही जो कि दोस्तों आपकी जिन्दगी को पूरी तरह बदल सकता है बशरते अब आपको अपने पाउं पर कुलाड़ी नहीं मारनी है तो दोस्तों वीडियो को शुरूश लेकर अंत तक बिल्कुल ही शांत हो कर दिखिएगा जिया दोस्तों हम आप शिवी को बतादे कि कल शिवी के जुनकाल में गरों के स्थि में बहुती बड़ा अनोखा बदलाव होने वाले ही जो कि चार गरों के स्थि आपके लिए शुब है और उनमें एक गर राहू आपके लिए अशुब प्रस्ति का निर्मान कर रहा है या दोस्तों आपके जिंदगी में फिर से चांदी ही चांदी होगी जुनकाल में जो भी शंकट समश्याएं है वा धीरे-धीरे खत्म हो जाएगा तो दोस्तों हमारा आप शबी शिवी बस यही निवेदन है कि आज की वीडियो को आप बिल्कुल ही मिशना करें और दोस्तों शुरू से लेकर अंतर तक बिल्कुल ही ध्याश देखिएगा जैदोस्तों हम आप शिवी को बता दें किन में हम यह बात करेंगे कि कल शे आने वाली नौ दिन तक आपको कौन से विशेज बातों का ध्यान रखना है शाथी कल शे आने वाली नौ दिनों तक आपको कौन- खुशगपरी आपके नश्यमें होने वाले ही शादी कौन-कौन शे कारे करने शे आपको लाग की प्राप्ति होगी श्रादोस्तों यह अश्मि आपका लवलाइब के शरहेगा श्वास्त के सारहेगा किरेर के शरहेगा पारजयन और रात्त दिती शभी के बार में बहुत तरीकें भात करणे को आपके लिए उस division ऑफ और वांसे होऊ स्वाय विम्धा पार शुसरार म मालक्ष्मी सह ब्रयूर नमा को घुने गांद करें और जो दुश्मन आपके उपर हंसते हैं जो कष्ट देने का प्रयाश करते हैं दोस्वों उनको धंड इश्वर जरू देंगे तो दोस्वों जरू रिखेगा दोस्वों आप शुभी को पिता दें कि कल शे आने वाली नौ दिनों तक शुक्र और गुरू की जो दिती है आप जिनी अगर आप श्रमज लेंगे तो दोस्वों आपका पूरा थिहाज बदल जाएगा जिस इस्तिती से आप गुजर रहे हैं दोस्वों इन श्रभी से आपको मुक्ति मिलकर जोनकाल में फिर्शे वही खुशियां दोड़ने वाली है जिए दोस्वों आपको बदा दें क जो शुर्य की स्तिती होगी बहुत यह अच्छी है और दोस्वों आने वाली नौज दिनों तो जो चंद्रमा का परिवर्तन होगा बिलकुल आपके लिए लाभविकारी स्तिती में रहने वाली है प्रंद दोस्वों आपको बता दें कि जो राहू का थोड़ा प्रवाह है कुडली में थोड़ा चाब प्रस्तिति निर्मान कर शकता है यानि कि दोस्वों आपकी जुन्काव में जो साथ्रू है उनको इहां उक्षाज सकते ही आपको भड़काने के लिए आपको नीचे गिराने के लिए चानि ऐस में आपको शत्रूं से बचने कि बहुत ही को लफ़ावदी आपको मिलने वाली है तो दोस्तों आगे विडियो बिल्कुल ही ध्यांश शुनिएगा तो आई दोस्तों बात करते हीं दोस्तों ये शमय में और वाय की शमणता बने रहेगी अगर अस्तौन परब्वर्ट्स कोई योजनाप बन रही है तो दोस्तों उस्व सब्सक्राइब काम बनने की उचित साभावना बन रही है यह में सोच बजारत था आत्मिरेंग्चन करने का उचित समय होगा आप अपनी कारी को शलता वपिर समयधारी दोवरा शुगत परिणाम भी हासिल करने में यह में शक्षम रहेंगे और इसके प्राण दूसरे यह में अगर आपकी शावधने को लेकर बात करें तो दोसरे यह में कोई भी निरली तुरंद लेने का प्यास करें अने था शमय जोए आपके हाथ से निकल सकता है बायों के साथ किसी प्रकार का अभिवाद उत्पन ना होने दे अने था इसका नकात्मक प्रभाव घर की वश्ता पर भी पढ़ेगा इस बात के शमय आप ध्यान रखें और अहम को अपने उपर हवी नौ होने दें यह आपके लिए शमय नुक्षान दायक होंगे और शुप्राव घर में आपके लिए इसन होंगे आपको बता दें कि दोस्तों आपके मिले हुए नए आउश्वर का फाइ रहेगी आपको बता दें कि जीनी व्यक्तियों के शाथ आप अपने विचार बांट सकते हैं एश्य व्यक्तियों की साथ अधिक वक्त बिताने की आप यह में कोसिस करें और इसको प्राव दोस्तों आपको बता दें कि यह में किसी पीरी मित्रश्य मुलाकात होगी तथा रह शकती है शाथी दोस्तों यह में किसी को बिन मांगे शला ना दें अने था इसका खम्याजा भी आपको ही भुगतना पड़ेगा तो इस बात पर गौर करें अपने गुषे पर भी आपको काबू रखना होगा दोस्तों यह जो शमय आपके लिए बाहरी गतिदियों तद परिवार के शबी व्यक्तियों को गरों मेहसुल होगा आप जिम्मेदारियों के प्रति अधिक जागलूता भी दिखाएंगे आप से छोटी व्यक्तियों को आपके मारदशन की श्याहत्या होगी और इसकी प्रांदोस्तों यह शमय आपके लिए जो समय होंगे आपको बता होने से घर परिवार में खुशी और फिर सुकुन भरा माहल रहेगा बचों के उपर जड़ा पर्तिवन नो लगाएं इसे दोस्तों उनके मनोवल में कमी शक्ति हैं नकार्तमक बातों को अपने उपर यह में हावी नो होने दें तदा समयधारियों और शांती से काम लें अभी आपको इस्तिरता मेंसुद हो रही है लेकिन आर्थिक प्रक्रति एक जैसे ही रहने के कारण भईश में आपको इस बात का तकलिप भी हो सकती है इसके साथ दोस्तों आपको बदा दें यह में घर श्तितियां आपके लिए बहुत ही अनुकुले जो कि आपको पस्तित में लचिलापन जरूरी है किसी बात पर ज्यादा जिद्धी होने होने के कारण निरले उलश रखते हैं तो इस बात पर ध्यान दें शाथी दोस्तों यह में दिखावे की प्रविर्टी की कारण बिना सुझे समझे फिचल खर्जी ना करें शाथी आपको बदा दें कि काम क को पूरी तरह शे आजमाने की कोशिश करने होंगी अपने व्यक्तित गुनों से आप लोगों के साथ अच्छे समन भी बना शकते हैं इसलिए जबात का फैदा अपने काम के लिए करने की आप कोशिश करें इसके उपरां दोस्तों यह में अगर आपकी केड़ेट के लिकर बात करें अर्थात आपके वयशाय की तो दोस्तों यह में कारी छेतर में आपको अपने दवरा की गई मेहनत के उचित परिणा भी हाशिल होंगे प्रंतु किश्वी और दिनस्त ग्रमचारी के वज़ए कोई नुक्षान होने की आश्रंका भी बन रही है तो यह में कोई र कशित्त करने का प्रियांश करें ने था दोस्तों आपके द्वरा किये कारियों का श्रे कोई और भी ले सकता है दोस्तों यह में बाहरी शंपर कॉश्य भी विजनस मिलने की शंभावना बन रहे है इसको प्राम दोस्तों ये यह व में आपके के केरेड के-लिये जो हुँँगे आपके वह साय के लिएह और हम के दोस्तों आपको बता दें कि वह विभी पिछली कुल समय से जो भी अन्हें शुदार आ रहा है लेकिन दोस्तों अभी इस्तिती शमा नहीं रहेंगी लाब के शुरोद भी बनेंगे प्रन्तु मन्दी गतिशे नोगरी शिवारत वेक्तियों को भी अपना टार्गेट पूरा करने शे उन्हें प्रोत्ताहन भी यश्मे मिल सकता है इसको प्राहन दोस्तों यश्मे आपके केरेर के लिए जो समयोंगे आपके वायोशाय के लिए जो समयोंगे आपको बदा दे कि दोस्तों यश्मे वायोशाय में कारियों में कुछ रुकाउटें भी आशकती है प्रतों कुछ श्मे के बाद पश्तियां भी अनुकूल हो जिसका अशर घर की अश्वस्ता पर भी पढ़ सकता है आपको बता दें कि दोस्तों अपने श्वबा को शमित रखें इनसे आपके घर के वह स्था में सुधार आएंगी इसको प्रांद दोस्तों ये आपके लव लाइप के लिज़ समयोंगे आपके पारेवरिक जिवन के लि दोस्तों पारेवरिक बतावर्न ये खुश्वन में बनाने के लिए एक साथ कुछ समय जरूर वहितित करें तथा मुर्ण जर्मधी पूर्यम भी बनाएं इससे दोस्तों परिवार में वापस श्रकात्मग माहौल बना रहेगा और इसको प्रांद दोस्तों ये आपके लव में काम के बीच बीच में अराम भी आप लेते रहें ये श्रुमें सिर्दत्वा माइगरंग की प्रिशानी पर आपको होशक्ती है इसको प्रांद दोस्तों में आपके स्वास्त के लिए आपको बता दें बलड प्रिश्र तथा डाइबटी जोग अपना विसेज ध्यान र करें ये आपके लिए श्रुमे बहतर साबिद होगे और श्री साथ दोस्तों यह स्वास्त प्लेश जोगे आपको बता दें कि वरत्मान नकार्तमक्त पर वर्विर्थियों तथा शर्दी से अपना बचाव जरूर रखें अपनी दिंजरिया को और स्कित रखना यह में आप